सब्सक्राइब कीजिए TechZone Raghav चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to my channel TechZone Raghav. Today I am going to discuss about image tag in HTML. मतलब वेब पेज या फिर वेबसाइट में इमेज को कैसे इंसर्ट किया जाता है। आज के इस वीडियो में गाइज इसकी पूरी जानकारी मैं देने वाला हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने इसके पहले वाले वीडियोस में HTML लिस्टिंग के बारे में आपको बताया था। फ्रेंड्स, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप राइट साइड ऊपर आई बटन पे आप क्लिक करके आप देख सकते हो HTML लिस्टिंग के बारे में। जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है इमेज टैग, मतलब how to insert image in web page और वेबसाइट। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राघव, तो चलिए शुरू करते हैं। Friends, how can we define image tag? आप इमेज टैग को डिफाइन कैसे कर सकते हो? तो सिंपल सा लैंग्वेज है, आप इमेज टैग का मतलब ही होता है वेब पेज या फिर वेबसाइट में आपको इमेज डालना, राइट। वेब पेज या वेबसाइट में आपको इमेज डालना इमेज टैग का यूज़ होता है, राइट। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर हमने डेफिनेशन लिखा हुआ है। क्या है definition? Image tag, this tag specifies an image to be inserted in HTML document. Simple सा लैंग्वेज है, आप अपने HTML web page या फिर वेबसाइट में कोई भी इमेज डाल सकते हो इस टैग के ज़रिए। इसके कुछ attributes हैं, राइट। ये मेन टैग होता है हमारा एंगुलर ब्रैकेट्स के अंदर में IMG, ये हमारा मेन टैग है, ठीक है। इसका कुछ एट्रीब्यूट हमने लिखा है, जो सबसे इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है वो एंगुलर ब्रैकेट के अंदर में I M G S R C. I M G S R C क्या है? इसका शॉर्ट कमांड है, राइट। इमेज सोर्स का शॉर्ट कमांड है I M G S R C. उसके बाद आपको इज इक्वल टू देना है और डबल कोट्स के अंदर में इमेज के लोकेशन को डालना है। इमेज के लोकेशन को डालने का मतलब है कि आपका इमेज कंप्यूटर में किस जगह पे है, उस लोकेशन को आपको डालना होगा। उसके बाद सेकेंड एट्रीब्यूट आपका आ रहा है इमेज का हाइट, यानी कि हाइट वैल्यू। तो आप अपने इमेज के हाइट को सेट करने के लिए वैल्यू सेट कर सकते हो वेब पेज में कि कितना आपको साइज रखना है आपके इमेज का, राइट। यहाँ पे उसके बाद थर्ड एट्रीब्यूट है हमारा विड्थ, यानी कि आप अपने इमेज की चौड़ाई, इमेज की चौड़ाई कितना रखना चाहते हो उसके भी वैल्यू को आप पुट कर सकते हो आप अपने कोड सेक्शन में। तो गाइस चलिए मैं आपको कोड के ज़रिए मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ कि किस तरीके से कोड करके हम अपने वेब पेज में इमेज को डाल सकते हैं। जैसा कि हमने कोड सेक्शन को ओपन कर लिया है ब्राउज़र के साथ, आप देख सकते हो इस पेज का हमने टाइटल दे दिया है इमेज टैग। अब हमें कहाँ पे एट्रीब्यूट लगाने हैं, कहाँ पे टैग्स लगाने हैं इमेज टैग का, राइट। तो आप बॉडी सेक्शन में आओ और इस जगह पे आपको सबसे पहले I M G space S R C लिखना है, right, I M G S R C. उसके बाद आपको इस इज इक्वल टू देना है और डबल कोट्स ओपन करना है, राइट। तो डबल कोट्स के अंदर में हमने क्या बोला था, इमेज का लोकेशन। मैं एग्जाम्पल के ज़रिए मैं समझाता हूँ। जैसे मैंने डेस्कटॉप पे ही एक इमेज डाल रखा है, कंप्यूटर के नाम पे, राइट। यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा एक सिंपल सा वॉलपेपर है, ठीक है। इस पर मुझे राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज़ पे जाना है, ओके। राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पे आपको जाना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो लोकेशन, आप इस लोकेशन को कॉपी कर लो सिंपल, ठीक है। आप यहाँ पर कॉपी कर लो। उसके बाद आपका जो कोड सेक्शन है, राइट, इस जगह पे आपको क्या करना है, पेस्ट कर देना है, ठीक है। बहुत इजी कॉन्सेप्ट है। आप अपने इमेज, मैंने डेस्कटॉप पे रखा हुआ है इसलिए डेस्कटॉप से ही आपको मैं एग्जांपल ले रहा हूँ। आपके कंप्यूटर में कहीं भी इमेज रखा हुआ रहेगा, आप उस जगह से आप उसके लोकेशन को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, बैक स्लैश को डालना है, यानी कि बैक स्लैश का मतलब कि इस, इस तरह का सिंबल, तो इस तरह का सिंबल दे देते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, तो इमेज का नेम कॉपी करना है। इमेज का नेम, इमेज का नेम कहाँ पे है, तो आप देख सकते हो इस जगह पे आपका इमेज का नेम आता है, राइट। तो इस जगह पे इमेज का नेम चलिए कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। कॉपी करने के बाद सिंपल वही काम करेंगे, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। पेस्ट कर देंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, सिंपल इमेज का एक्सटेंशन लगाना है। इमेज का एक्सटेंशन बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। इमेज का एक्सटेंशन कहने का मतलब उसका फाइल किस टाइप का वो फाइल है। जैसे कि इसी जगह पे आप देख लो ये हमारा किस टाइप का फाइल है, तो जेपीजी का फाइल है, राइट। तो जो जेपीजी का एक्सटेंशन होता है डॉट जेपीजी, राइट। इस जगह पे आप देख सकते हो डॉट जेपीजी। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, सिंपल यहाँ पर डॉट जेपीजी लिख दोगे, क्लियर। बस इतना ही करना है। इतना करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, डबल कोट्स को बंद कर देना है और एंगुलर ब्रैकेट से आपको क्लोज कर देना है इस टैग को। सिंपल फाइल को सेव करते हैं और अपने ब्राउज़र को मैं रिफ्रेश करता हूँ, राइट। तो आप यहाँ पर देखोगे हमारा इमेज इस पे, इस ब्राउज़र पे आ गया है, ओके। आप देख सकते हो ये हमारा एक कार का वॉलपेपर था जो हमने अपने वेब पेज में इंसर्ट कर दिया। लेकिन इसके साथ एक प्रॉब्लम क्या हो रहा है, ये ओवर साइज है, ये हमारे वेब पेज पे फिट नहीं बैठ रहा है। तो फिट बैठाने के लिए हमने क्या बोला था आपको, एट्रीब्यूट लगाने के लिए, राइट। तो आपको एट्रीब्यूट कैसे लगाना है, तो आपको इसी लाइन में एट्रीब्यूट लगाना है। एट्रीब्यूट लगाने के लिए इस जगह पे आप कर्सर करिए, ठीक है, और यहाँ पर एक इंटर कर दीजिए, राइट। एक इंटर कर देने के बाद आपको लिखना है सबसे पहले हाइट, ओके। हाइट देने के बाद आपको इज इक्वल टू देना है और आपको जितना हाइट रखना है, सपोज कीजिए मुझे रखना है 200, ठीक है। उसके बाद स्पेस दीजिए और लिख दीजिए विड्थ, ठीक है। विड्थ आपको कितना रखना है, तो विड्थ सपोज कीजिए मुझे रखना है 150। उसके बाद फाइल को सिंपल सेव करते हैं। चलिए फाइल को सेव करते हैं और अपने पेज को रिफ्रेश करते हैं। आप देखो हमारा इमेज जैसा था उससे हमारा चेंज हो गया, यानी कि इसका व्यू चेंज हो गया। हमने हाइट और विड्थ यहाँ पर जो भी इंटर किया है, जो भी वैल्यू यहाँ पर पुट किया है, उसके अकॉर्डिंग ये इमेज का साइज हो गया है, राइट।
एक बात हमेशा याद रखिएगा गाइज कि अगर आप हाइट विड्थ नहीं देते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट इमेज का ओरिजिनल साइज़ आपका वेब पेज में शो करता है। इस वजह से आपका वो इमेज थोड़ा सा ओवर साइज हो गया था वेब पेज में, राइट। कहने का मतलब है कि हमने, चलो मैं आपको उस इमेज का ओरिजिनल साइज़ में दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं डबल क्लिक करता हूँ तो हमारा इमेज का ओरिजिनल साइज़ कुछ किस तरह का था, तो हमारा ओरिजिनल साइज़ कुछ इस तरीके का था। तो ये ओरिजिनल साइज़ ही पूरा का पूरा ये बाय डिफ़ॉल्ट वेब पेज में आ जाता है। तो आप इस बात का ख्याल रखिएगा कि आप अपने इमेज के हाइट और विड्थ को उसके अकॉर्डिंग आप अपना सेट कर सकते हैं, राइट। जैसा कि आपका वो, जैसा भी आपको लुक चाहिए इमेज का, उस हिसाब से आप अपना हाइट और विड्थ लगा सकते हैं। और आप कई इमेज भी लगा सकते हैं। जैसे मैं एक सिंपल सा एक और इमेज डालने की कोशिश करता हूँ, राइट। यहाँ पर सिंपल फिर मैं वही चीज़ करूँगा, I M G S R C, right, I M G space S R C दे देना है। उसके बाद आपको इज इक्वल टू देना है, डबल कोट्स को ओपन करना है। अब की मैं दूसरा इमेज डालता हूँ, राइट। दूसरा इमेज कहने का मतलब, चलिए मैं आता हूँ इस जगह पे, आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे, अ, सिंपल यहाँ पर मेरे चैनल का लोगो है, सिंपल एग्जांपल लोगो हमने, राइट। तो इस लोगो पे मैं राइट क्लिक करता हूँ और प्रॉपर्टीज़ पे जाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर लोगो का लोकेशन मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। और इस जगह पे मुझे पेस्ट करना है तो मैंने पेस्ट कर दिया। उसके बाद आपको स्लैश देना है, बैक स्लैश, उसके बाद इमेज का नाम देना है। तो इमेज का नाम सिंपल यहाँ पर लिखा हुआ है 789, तो 789 को चलिए कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी से और इस जगह पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक। उसके बाद आपको क्या करना है, इमेज का एक्सटेंशन याद रखिएगा, हमने इसके ऊपर वाले इमेज का एक्सटेंशन क्या डाला था, डॉट जेपीजी, क्योंकि वो डॉट जेपीजी फाइल था। लेकिन इस इमेज का फाइल जो है एक्सटेंशन हमारा क्या है, इस जगह पे आप आ सकते हो डॉट पीएनजी, राइट। तो आपको इस जगह पे क्या करना है, डॉट पीएनजी कर देना है, क्लियर। इतना करने के बाद आपको सिंपल डबल कोट्स को क्लोज कर देना है और आप अपने एंगुलर ब्रैकेट को बंद कर दीजिए। फाइल को सिंपल सेव कीजिए और आप अपने वेब पेज को रिफ्रेश कीजिए। आप देखोगे सिंपल कि आपके पास एक और आ गया, राइट। देखिए ये हमारा लोगो का ओरिजिनल साइज़ है, तो ये हमारा ओरिजिनल साइज़ आ गया है। और फर्स्ट वाला जो इमेज था कार का, वो देखो इस जगह पे आ गया। तो इस इमेज को भी आप छोटा बड़ा कर सकते हो, आप अपने मुताबिक हाइट इसका चेंज कर सकते हो, विड्थ इसका चेंज कर सकते हो। तो कहने का मतलब है कि आप अपने वेब पेज में हाइट विड्थ अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो। हमारा आज का मेन टॉपिक था how to insert image in H T M L web page और websites, राइट। आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आया होगा गाइज। अगर आपको ये थोड़ा सा भी समझ में आया है तो आप वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इस तरह के एजुकेशनल वीडियोस, टेक्निकल वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहें। फिर मैं बहुत जल्द मिलूंगा नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए।